नमस्कार मैं हूँ सुधा स्वागेत आपका डिजिट हिंदी में शाउमीन अपने ड्रेट्मी सेवेंड को दिया अल्टिमेट ऑल राउंडर के तौर पर क्वालकम स्नाप डेकन सिक थीपसेट 3GB रैम और 32GB इंटरनल स्टोर्ट के साफ ट्वेश किया 1999 की कीमत में आने वाले डेट्मी सेवेंड को आज हम आपके साथ जानेंगे डीटेल में nya जमा स्का रिवियो करने वाले इसे जरीए जानेंगे के खमनेड ब्ले ब्लूनर ईडगर इंडाईरं अने वाले डेट्मी सेवेंड में ऐसी खां जिसके चल्टे आपको यह फन जा सकता है वहीं back panel regular glossy plastic panel है जो black plastic beading के जरिये दोन पैनल को एक साथ रखता है शौमी के मताबिक Redmi 7 की body एक P2i nano coating के साथ आती है जो splash resistant है लेकिन waterproof नहीं है यानि इस device को IP rating नहीं मिली है जब आप इस spoon को हाथ में पकड़ते हैं तो रियर पैनल प्लास्टिक प्रेम में बहुत अच्छी से फिट नहीं बढ़ता है एक साइड आपको उतका है शाप लग सकता है लेकिन इतना शाप भी नहीं कि को जाहिर सी बात है कि fingerprints और smudges आएंगे ही फोन के टॉप साइड में आपको 3.5 mm audio jack एक secondary microphone और एक IR blaster मिलता है वहीं लेफ्ट साइड में आपको सेम microSD card tray मिलती है फोन के निचले हिससे पर आएंगे तो charging और data transfer के लिए माइक्रो USB port और loudspeaker grills मिलते हैं डिवाइस के राइट साइड में पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर है बैक पर आपको ड्यूल कैमरा सेटप विजबल कैमरा बंप और fingerprint scanner के साथ मिलता है यह डिवाइस डिस्प्लो आडियो की बात करें रोड रेद्मी 7 की IPS LCD स्क्रीन 6.26 इंच की है इसमें आस्पेक्ट रेशियो 19.9 और रेजोलिशन 1520 तो 720 पिक्सल का मिलता है इसका स्क्रीन तो बॉड़ी रेशियो 87 पर सेंट है और पिक्सल डेंसिटी 269 पिक्सल पर इंच है जो कि ठीक ठाक है हमाई टेस्ट के मुताबिक रिव्यू यूनिट ज साउंड लाउड और क्लियर है सभी फ्रिकंसी पर गाने भी इसमें अच्छे से चले कुल मिलाकर रेड्मी 7 इस मामले में बहतर साउंड एक्स्प्रियंस देता है वहीं दूसी तरफ एर पीस से कॉल अगर आप करते हैं तो वॉल्यूम आपको एवरेज मिल सकती है कीमिंग परफॉमेंस की बात करें तो रेड्मी 7 कॉलकम स्नापडरेगं सिस्थी टू चिपसित के साथ आता है जिसे जून 2018 में लाया गया था इस चिप में आपको 14 नानो मिचाटर को प्रोसेसर और पोर केरियो 250 गोल्ड प्रोसेसर कोर्स और पोर केरियो 250 सिल्वर प्रोसेसर कोर्स के साथ 1.8 GHz पर मिलता है इस बजट शामी फोन को दो एंस में ओफर किया गया है जिसमें 2GB RAM शामी ले और इसकी कीमत 7999 रुपया है और दूसरा है 3GB RAM जिसके कीमत 8999 रुपया है दोनमें इंटर्नल स्टोरेज स्टैंडर्ड 32GB मिलता है एक्टर्नल स्टोरेज को आप माइक 7 review unit ने काफी अथा स्कोर किया एं 2-2 7.0 पर इसका स्कोर 104809 रहा वहीं Nokia 4.2 जो Qualcomm Snapdragon 439 चिपसेट और 3GB RAM से साथ आता है उसने 62985 स्कोर किया गीग वें सिंगल कोर मल्टी कोर टेप्स में रेड्मी 7 ने 1240 और 4370 स्कोर किया वहीं Nokia 4.2 की बात करें तो इसने 894 और 3338 स्कोर किया अगर डेली बिसेस पे रेड्मी 7 की परफॉर्मेंस की बात करें तो एप्स की लांचिंग, मिनिमाइजिंग, क्लोजिंग और दो एप्स की बीच में सोइच करना इस दोरान में कोई दिक्कत नहीं आई यानि यह हमारे लिए ट्रबल फ्री एक्स्पिरेंस रहा, ब्राउजिंग और ऑनलाइन गेमिंग या वीडियो की बात करें तो इसका एक्स्पिरेंस भी शांदर रहा, बैग्राउंड एक्टिविटी उस दो दोरान एसफॉर्ट 9 फ्रेंस पर सेकेंड की मीडियन रेट फ्रेम पर चला, वहीं PUBG मोबाइल 26 फ्रेंस पर सेकेंड की मीडियन फ्रेम रेट पर चला, एक्शल गेम प्लेए के दोरान एसफॉर्ट 9 थोड़ा पिक्सलेट हुआ, लेकिन खासा दिकत नहीं आई, गेम बेंच के जरी रिकॉर्ड है, इस तरह आप कह सकते हैं कि सीरियस गेमर हैं अगर आप, तो PUBG मोबाइल को बजट फोर में खिलना आपके लिए एक शांदार एक्स्पीरेंस हो सकता है, रेटमी 7 आपके लिए बहतर है इस मामले में, क्यामरा की बात करें तो रेटमी 7 में आपको dual camera setup मिलता है, जिसमें 12 Megapixel का primary sensor है और इसका aperture है F2.2 और एक 2 Megapixel का depth sensor मिलता है, जो portrait shots के लिए आता है, साथ है आपको single LED flash भी मिलता है, साथ है अपको 8 Megapixel का दिया गया है camera आपको aperture F2.0 है, शामी के मताबिक rear camera scene detection, portrait mode, और beautify 4.0 जो के function है AI के साथ आता है, रेटमी 7 क primary rear camera से जब हमने दिन दे फोटो ली, तो color काफी अच्छे आए, portrait mode से दिन में तस्वीर लेने पर कोई परिशानी नहीं हूँ, selfie की बात करें तो दिन में selfie लेने के दोरान हमें कोई दिकत नहीं आए, लेकिन अगर आप indoors में तस्वीर लेते हैं तो आपको थोड़ा सा noise disturbance हो सक के साथ, वहीं low light selfie में भी काफी noise मिलेगा आपको, default camera app का स्तमाल करना Nokia 4.2 से कहीं ज्यादा बैतर होगा, क्योंकि उसका default camera app काफी slow है, वहीं Instagram फैंस के लिए एक अच्छी बात यह है कि Redmi 7 में आपके पास square photos लेने का भी option है, यानि अब आपको Instagram readypates भी मिलेंगी, प्रो मोड भी आपको इसमें दिया गया है, तो हम कहा सकते हैं कि इस camera department में भी Redmi 7 अपने price track के साथ आपके लिए एक बहतर option है, software की बात करें तो Redmi 7 latest MIUI 10.2 के साथ आता है, UI का आप आसानी से इस्तमाल कर सकते हैं, optional feature के तोर पर navigation के लिए MIUI latest form of gestures के साथ आता है, जैसे कि iPhones पर आपको मिलता है, आपको इसमें Android Q भी मिलेगा, आपको इसमें कई theme और wallpapers भी मिलते हैं, कई features के बाद भी MIUI में कई ads भी मिलेंगे, बैटरी की बात करें तो Redmi 7 में आपको 4000 mAh की non-removable बैटरी मिलती है, और हमारे standard battery benchmark test में review unit 545 मिनट तक चला, और वही Nokia से compare करें तो Nokia 4.2 के वल 15 मिनट ही चल पाया, Nokia 4.2 में वहीं आपको काफी छोटी battery भी मिलती है, Redmi phone के मुकाबले 3000 mAh के साथ ये battery आती है, अगर आप अच्छे से Redmi 7 का स्टमाल डेली बेसेस पर करते हैं तो ये device सिंगल चार्ज पर दो दिन तक चल सकता है, टेस्क के दौरान phone को कई web browsing, gaming, online video playback, app installation और downloads जैसे sessions पर रखा गया, medium से heavy use के एक दिन बाद भी device की battery 100% से 60% पर आई, ऐसे में Redmi 7 की battery performance सही है और heavy use के बाद भी आप तेर दिन तक इसका इस्तमाल कर सकते हैं, इस तरह कुल मिला कर देखा जाये तो Redmi 7 अपनी कीमत में आपको निराश नहीं करता है, ये budget Xiaomi phone display और camera में भी अच्छा परफॉर्म करता है, PUBG Mobile Players के लिए ये budget phone एक अच्छा option हो सकता है, इसलिए इसे आप इसके price के साथ all-rounder का खिताब दे सकते हैं, आज के लिए बस इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और अभी तक आपने हमाई चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उसे लाइक करें, शेर करें, कॉमेंट करें, धन्यवाद.